Hello everyone, welcome to SuccessWithRaiAcademy. 30 मई 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहली न्यूज़ हम ले रहे हैं, एक घोटाला सामने आया है सपरंग सरकार का, उसमें सीबीआई ने केस दर्ज कर लिया है। तो इस न्यूज़ को हम पहले देख लेते हैं। न्यूज़ है, सपरंग सरकार के कार्यकाल में हुए घोटालों के सहारे कांग्रेस को घेरने में जुटी भाजपा को एक और हथियार मिल गया है। सात साल की प्रारंभिक जांच के बाद सीबीआई ने हॉक एडवांस ट्रेनर विमान की खरीद में दलाली और रिश्वतखोरी के आरोप में प्राथमिकी दर्ज की है। सीबीआई की प्राथमिकी के अनुसार ब्रिटिश कंपनी रॉल्स रॉयस से हॉक एडवांस ट्रेनर विमान की खरीद में न सिर्फ दलाली की गई बल्कि बिचौलिए का नाम भी उजागर होने से रोकने के लिए कई करोड़ों की रिश्वत दी गई थी। ब्रिटिश सीरिया फ्रॉड ऑफिस के सामने खुद रॉयल, रॉल्स रॉयस ने बिचौलिए को दलाली और रिश्वत देने की बात स्वीकार की थी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेविगेशन प्रणाली को मजबूती देने के लिए N V S zero one launch. स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली को मजबूत करने की दिशा में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अर्थात इसरो ने बड़ा कदम बढ़ाया है। सोमवार को इसरो ने second generation navigation satellite N V S zero one को सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित किया है। यह इस सेकेंड जनरेशन सीजन सीरीज का पहला सैटेलाइट है। इससे स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली सबसे सटीक हो सकेगी। एन वी एस जीरो वन की लॉन्चिंग नाविक navigation with Indian constellation service की निरंतरता को सुनिश्चित करने की दिशा में महत्वपूर्ण है। यह अमेरिका के जीपीएस की तरह भारत का अपना सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है, जिससे रियल टाइम और सटीक नेविगेशन संभव होता है। पहले इसे Indian regional navigation satellite systems के नाम से जाना जाता था। भारत ने 2007 में इसका ऐलान किया था। हालांकि पहला सैटेलाइट 2013 में लॉन्च किया जा सकता था। पहले चरण में सात सैटेलाइट भेजे गए थे। अब भारत दूसरे चरण के तहत सेकेंड जनरेशन सैटेलाइट लॉन्च कर रहा है। एन वी एस जीरो वन इसी क्रम में पहला सैटेलाइट है। इसरो के प्रमुख एस सोमनाथ ने सफल प्रक्षेपण के लिए टीम को बधाई दी। सैटेलाइट में स्वदेशी रूबिडियम क्लॉक लगाया गया है। समय मापने की यह तकनीक कुछ चुनिंदा देशों के पास ही है। तो नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं।
सरकार महंगाई कम रखने को प्रतिबद्ध। पिछले दो महीनों से लगातार कम हो रही महंगाई को सरकार लगातार काबू में रखना चाहती है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि सरकार महंगाई को कम रखने के लिए प्रतिबद्ध है। महंगाई पर पूरी निगरानी रखी जा रही है और महंगाई से जुड़े सभी आंकड़ों को जमीनी स्तर पर इकट्ठा किया जा रहा है। इस साल अप्रैल माह में खुदरा महंगाई दर चार दशमलव छह प्रतिशत के साथ 18 महीने के निचले स्तर पर थी, तो थोक महंगाई दर नकारात्मक स्तर में प्रवेश के करीब है। सरकार के नौ वर्ष पूरे होने पर के अवसर पर सोमवार को मुंबई में आयोजित एक संवाददाता सम्मेलन में सीतारमण ने कहा कि टैक्स के रूप में वसूला गया एक एक पैसा सरकार गरीब व पिछड़े वर्ग के कल्याण पर खर्च करती है। गरीब कल्याण से जुड़ी कल्याणकारी योजनाओं की सूचना काफी लंबी है और सरकार वर्ष 2014 और वर्ष 2019 में चुनाव के दौरान किए गए अपने सभी वादों को पूरा कर चुकी है। सीतारमण ने कहा कि भारत बागवानी उत्पादन में दुनिया में दूसरे नंबर पर है। यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के पीएम किसान किस, किसानों को सस्ते कर्ज, खाद के स्थिर मूल्य जैसी नीतियों की वजह से हो सका है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं कि वंदे भारत ट्रेन चलने से पूर्वोत्तर में पर्यटन को मिलेगा बढ़ावा, मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूर्वोत्तर की पहली वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है। उन्होंने इस मौके पर कहा है कि वंदे भारत एक्सप्रेस से पूर्वोत्तर में पर्यटन, शिक्षा, व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और रोजगार के नए अवसर मिलेंगे। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन गुवाहाटी और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच चलाई गई है। पीएम ने कहा, वंदे भारत ट्रेन से असम में कामाख्या मंदिर, काजीरंगा व मानस राष्ट्रीय उद्यान और पोबितोरा के साथ साथ मेघालय में शिलोंग और चेरापूंजी और अरुणाचल प्रदेश में तवांग और पासीघाट के लिए पर्यटन उद्योग को बढ़ावा मिलेगा। 2014 में सत्ता में आने के बाद से भाजपा सरकार ने पूर्वोत्तर के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है। बीते नौ वर्षों के दौरान पूर्वोत्तर में सबसे ज्यादा विकास कार्य हुए हैं। नेक्स्ट न्यूज है, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने सीवीसी के रूप में ली शपथ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सतर्कता आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को सोमवार को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त पद की शपथ दिलाई है। वह सुरेश एन पटेल का कार्यकाल पूरा होने के बाद गत दिसंबर से कार्यवाहक सीवीसी के रूप में कार्य कर रहे थे। राष्ट्रपति भवन के बयान के अनुसार सुबह साढ़े दस बजे एक समारोह में प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है। इस मौके पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उपस्थित थे। श्रीवास्तव असम मेघालय कैडर के 1988 बैच के आईएएस अधिकारी हैं।
वह 31 जनवरी 2022 को सचिव कैबिनेट सचिवालय के पद से सेवानिवृत्त हुए थे। बता दें कि केंद्रीय सतर्कता आयोग में अधिकतम दो सतर्कता आयुक्त हो सकते हैं। केंद्रीय सतर्कता आयोग में एक सतर्कता आयुक्त का पद रिक्त है। खुफिया ब्यूरो के पूर्व प्रमुख अरविंद कुमार एकमात्र सतर्कता आयुक्त हैं। नेक्स्ट न्यूज है, जयशंकर ने ब्रिटेन के मंत्री को चेताया, लोकतांत्रिक स्वतंत्रता का दुरुपयोग रोकें। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भारत दौरे पर आए ब्रिटिश मंत्री लॉर्ड तारिक अहमद से ब्रिटेन में भारत के राजनयिक मिशनों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और लोकतांत्रिक स्वतंत्रता के दुरुपयोग को रोकने को कहा है। विदेश राज्य मंत्री लॉर्ड अहमद राष्ट्रमंडल और विकास मामलों के हैं ये के साथ बैठक के दौरान जयशंकर के दावे खालिस्तान समर्थकों द्वारा मार्च में लंदन में भारतीय उच्चायोग में तोड़फोड़ की पृष्ठभूमि के खिलाफ था। विदेश मंत्री जयशंकर ने सोमवार को कहा कि आज नई दिल्ली में ब्रिटेन के एमओएस लॉर्ड तारिक अहमद से मुलाकात की। हमारे राजनयिक मिशनों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और लोकतांत्रिक स्वतंत्रता के दुरुपयोग को रोकने के दायित्व को रेखांकित किया गया। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अप्रैल में ब्रिटेन के प्रतिनिधियों के साथ बैठक के बाद लंदन में भारतीय मिशन पर हमले के मामले की जांच राष्ट्रीय जांच एजेंसी को सौंपी थी। जयशंकर ने कहा कि उन्होंने यात्रा पर आए विदेश राज्य मंत्री के साथ मुक्त व्यापार समझौते और दक्षिण एशिया से लेकर हिंद प्रशांत और जी ट्वेंटी तक कई मुद्दों पर चर्चा की है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोगन को मोदी ने दी बधाई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आम चुनाव में विजयी होकर दोबारा तुर्की के राष्ट्रपति बनने जा रहे रिसेप तैयब एर्दोगन को बधाई दी है। एर्दोगन ने बेहतर बेहद कड़ी प्रतिस्पर्धा में जीत हासिल की है। तुर्की ने हाल के वर्षों में कश्मीर के मुद्दे पर लगातार पाकिस्तान के रुख का समर्थन किया है और इस वजह से भारत के साथ उसकी कूटनीतिक तनातनी भी हुई है। इसके बावजूद प्रधानमंत्री मोदी राष्ट्रपति एर्दोगन को सबसे पहले बधाई देने वाले वैश्विक नेताओं में से एक हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने दोनों के, के प्रधानमंत्री मोदी ने दोनों देशों के बीच रिश्तों में सुधार की उम्मीद भी जताई है और वैश्विक मुद्दों पर साथ काम करने की बात कही है। प्रधानमंत्री मोदी ने औपचारिक तौर पर यह बधाई दी है जो वैश्विक संबंधों का तकाजा है, लेकिन जानकार मानते हैं कि इसमें दोनों देशों के रिश्तों पर सकारात्मक असर पड़ेगा। वजह यह है कि एर्दोगन की सरकार ने पिछले एक वर्ष के भीतर भारत के साथ रिश्तों में कुछ बदलाव का संकेत दिया है और भारत को उम्मीद है कि एक बार फिर सत्ता संभालने के बाद एर्दोगन वैश्विक कूटनीति में हो रहे बदलावों के मद्देनजर भारत के साथ रिश्तों को बनाने की कोशिश करेंगे।
नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से कि कुछ बैंकों में प्रशासनिक गड़बड़ियाँ मिली, दास। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने सोमवार को कहा कि आरबीआई ने कुछ बैंकों के कारपोरेट गवर्नेंस यानी कि बैंकों में प्रशासनिक गड़बड़ी का पता लगाया है। उन्होंने कहा कि यह आवश्यक है कि बैंक बोर्ड और प्रबंधन को इस तरह की गड़बड़ियों को दूर करना चाहिए, क्योंकि उनमें समस्त बैंकिंग क्षेत्र में अस्थिरता पैदा करने की क्षमता है। किसी भी बैंक में स्थिरता और बेहतर वित्तीय प्रदर्शन सुनिश्चित करने के लिए मजबूत प्रशासनिक ढांचा पहली और महत्वपूर्ण आवश्यकता है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निदेशकों के सम्मेलन को संबोधित करते हुए दास ने कहा कि आरबीआई ने पाया है कि कुछ बैंक कृत्रिम रूप से वित्तीय प्रदर्शन में सुधार के लिए स्मार्ट अकाउंटिंग के तरीके अपना रहे हैं। उन्होंने कहा कि बैंक दबाव वाले कर्ज को लेकर वास्तविक स्थिति छिपाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसके लिए वे दूसरे बैंकों का भी सहारा लेते हैं। इसके साथ एक दूसरे के कर्ज को बेहतर दिखाने के लिए उसकी बिक्री और पुनः खरीद का सहारा लिया जाता है। अच्छे कर्जदारों को दबाव में, अच्छे कर्जदारों को दबाव में फंसे कर्जदारों के साथ ऋण को पुनर्गठित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन बनाने के लिए नहीं देना होगा आईएसटीएस। केंद्र ने कॉरपोरेट क्षेत्र की एक बड़ी कंपनी को स्वीकार करते हुए 31 दिसंबर 2030 तक देश में लगने वाले सभी ग्रीन हाइड्रोजन व ग्रीन अमोनियम सॉरी अमोनिया संयंत्र को अंतर्राज्यीय ट्रांसमिशन शुल्क यानी कि आईएसटीएस से 25 वर्षों तक राहत देने का फैसला किया है। इस फैसले के बाद पेट्रोलियम, स्टील, सीमेंट जैसे औद्योगिक क्षेत्रों की बड़ी कंपनियों को ग्रीन हाइड्रोजन व ग्रीन अमोनिया प्लांट लगाने के लिए सस्ती दरों पर सौर, पवन व हाइड्रो संयंत्र से बिजली मिल सकेगी। बिजली मंत्रालय की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार 1 जनवरी 2030 के बाद लगने वाले संयंत्र को मिलने वाली छूट में धीरे धीरे कमी की जाएगी। केंद्र सरकार पहले ही घोषणा कर चुकी है कि बड़े उद्योग में ग्रीन हाइड्रोजन या ग्रीन अमोनिया के इस्तेमाल को अपनाया जाएगा। इसे पर्यावरण के लिए ज़्यादा अनुकूल माना जाता है। अब ये प्लांट लागत की परवाह किए बगैर सोलर या हाइड्रो प्लांट से बिजली खरीदने का समझौता कर सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, जनवरी और मार्च, जनवरी से मार्च 2023 के दौरान शहरी बेरोजगारी दर 6.8 प्रतिशत रही है। शहरी क्षेत्र में 15 वर्ष से ज़्यादा आयु वर्ग के लोगों में बेरोजगारी दर में कमी आई है। राष्ट्रीय सैंपल सर्वे ऑफिस की ओर से जारी डाटा के अनुसार जनवरी मार्च 2023 के दौरान शहरी क्षेत्र में बेरोजगारी की दर घटकर 6.8 प्रतिशत रही, जो एक वर्ष पहले समान अवधि में 8.2 प्रतिशत थी। एनएसएसओ के अनुसार जनवरी से मार्च 2022 के दौरान कोरोना संबंधी प्रतिस्पर्धाओं प्रतिबंधों के चलते बेरोजगारी दर के मुख्य रूप से बढ़ोतरी हुई थी। अवधि श्रम बल सर्वे के अनुसार जुलाई से सितंबर 2022, अक्टूबर से दिसंबर 2022 के दौरान बेरोजगारी दर 7.2 प्रतिशत थी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। चीन 2030 में चांद पर भेजेगा अंतरिक्ष यात्री। चीन 2030 तक चांद पर अंतरिक्ष यात्री भेजने की तैयारी कर रहा है। चीन की अंतरिक्ष एजेंसी सी एम एस ए के डिप्टी डायरेक्टर लिन सिंगक्यांग ने सोमवार को इसकी जानकारी दी है। अंतरिक्ष कार्यक्रमों से जुड़े चीन के कुछ विज्ञानी पहले ही इस बात की संभावना जता चुके हैं। अब शीर्ष स्तर पर इस पर मुहर लगी है। चीन अभी अपने अंतरिक्ष स्टेशन तियांगोंग के लिए तीसरी बार अंतरिक्ष यात्रियों को भेजने की तैयारी कर रहा है। नेपाल में हिलेरी के माउंटेन एवरेस्ट फतह की सत्तरवीं वर्षगांठ पर पर्वतारोही सम्मानित। नेपाल में पर्वतारोही एडमंड हिलेरी और तेनजिंग नोर्गे द्वारा पहली बार विश्व के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने को सोमवार को सत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। इस मौके पर 28 बार एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने का रिकॉर्ड बनाने वाले शेरपा गाइड कामी रीता समेत दर्जनों पर्वतारोहियों को सम्मानित किया गया। तो ये आज का यानी कि 30 मई 2023 का Dainik Jaagran का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।